काल भहरव का मतलब है वो जो काले हैं ये उनका एक आयाम है इसे कई तरीकों से देखा गया है ये शिव का एक भयंकर रूप है जब वो विनाश करने लगे किसी चीज का विनाश नहीं समय का विनाश क्यूंकि ज्यादतर लोग जीवन अच्छे से जीने का फैसला नहीं करते ह कि एक इच्छा होती है कम से कम उनकी मृत्यू शांदार तरीके से हो यही चोटी सी इच्छा लाखों लोगों को काशी खींचलाती है मरने के लिए तो जीवन के अंतिम चरण में लोग आये क्यूंकि वो शांदार तरीके से नहीं जी पाए उनका सपना था कि वो कम से कम शा तो आपको मुक्ती मिल जाएगी। भले ही पूरी जिंदगी आप बेहत बुरे इंसान क्यूं न रहे हो। तो तमाम बेकार लोगों ने वहाँ आना शुरू कर दिया क्यूंकि उन्होंने बुरे तरीके से जीवन जिया था। और वो शांदार तरीके से मरना चाहते थे। इसस आज भैरवी यातना कहते हैं उसे उन्होंने ही शुरू किया था। आपको पता है यातना का क्या मतलब है। यातना का अर्थ है भयंकर पीड़ा। ऐसा आपके साथ नर्क में होता है। पर वो इसे आपके साथ यहीं कर देंगे। जीवन के आखरी 40 सेकेंड में अगर व्यक आखकेцип एकत्री 40 सेकेंड में कई जन्मों के एकत्रित कर्म तेज गति से नजर आते हैं। उस पल इन 40 सेकेंड में ही अगर आपने अज्यानता का जीवन जीया हैं। अगर आपने अजेतना का जीवन, अजेतना के कई जीवन जीए हैं इन 40 सेकंड में अगर आप थोड़ी जागरुकता बनाए रखें तो वो कहते हैं कि आप कई जन्मों के कत्रित कर्म से मुक्त हो जाएंगे आप सिर्फ 40 सेकंड के लिए एक तीवर पीड़ा से गुजरेंगे और फिर शुद्ध हो जाएंगे और विलीन हो जाएंगे मूल्य रूप से अध्यात्मिक्ता का मतलब आपके जीवन को तेज गती से भगाना है आपका कश्ट भयंकर हो सकता है क्योंकि सब कुछ तीवर गती से घटित हो रहा है जिसे आप 10 सालों तक खींचते वो मान लीजिए एक महीने में हो रहा है तो आप जिस कश्ट से गुजरते हैं उसकी तीवरता बहुत अधिक होती है आनंद और खुशी के पल हो सकते हैं मगर कश्ट भयंकर होता है क्योंकि चीजें आपके अंदर तेज गती से घटित होती है तो कम से कम अपने जीवन के अंत में आप प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं तो बहरवी यातना ये सब एक शक्तिशाली प्रतिष्टित स्तान के कारण होता है प्रतिष्टित स्तान का अर्थ ये हैं एक चीज तो यही है कि ये जीवन केंदरित हो जाए इसका मतलब है कि जीवन इतना एकाग्र हो जाए कि वो जबरदस्त गती से कर्म के इंधन को जला दे कुछ समय बाद जब आपको इसकी आदत हो जाएगी तो और यातना नहीं होगी वो बस जलता रहेगा धरसल आप तेज गती से चक्कर काट रहें तो यही एक प्रतिष्टित स्थान का मकसद है काशी महत्वपूर्ण है क्योंकि जिस तरह से उसे बनाया गया उसकी कला, उसकी सुन्दर्ता उन दिनों कहते हैं कि धर्ती पर कोई दूसरा शहर इतना सुन्दर नहीं था ये सब चीजें मिलकर वो एक बड़ा आकर्शन बन गया उन्होंने लोगों का ध्यान खीचने के लिए वो वादावरन तयार किया तो काशी सिर्फ सुख और सुन्दर्ता नहीं है वो ऐसी जगा है जहां लोग दुख के सबसे तीवर रूप को जहलते हैं क्योंकि वो जीवन को बहुत तेज गती से भगा आतेते हैं कई जन्मों की चीज़ें एक ही बल में जल जाती हैं